नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजेश, आप देख रहे हैं RDH sir YouTube channel. आप सबका इस चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप सभी को पता ही होगा कि sony tv पर एक कॉन्टेस्ट चल रही है जिसका नाम है Happy Wali Diwali Contest, जिसमें sony tv पर चालू प्रोग्राम के दौरान एक QR Code आता है और ये हर प्रोग्राम में अलग-अलग क्यूआर कोड्स आते हैं जिसको आपको अपने मोबाइल फ़ोन से स्कैन करना होता है। और स्कैन करने के बाद पहली बार जब आप करते हैं तो मोबाइल नंबर वगैरह डालना होता है और उसके बाद में सीधा क्वेश्चंस खुलता क्वेश्चन खुलता है। और ये जो कॉन्टेस्ट है ये 22 अक्टूबर 2022 से शुरू हो चुकी है और कल अर्थात 28 अक्टूबर 2022 तक खास करके दिवाली के अवसर पर यह कॉन्टेस्ट है। और यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा क्यूआर स्कैन करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा प्रश्नों के उत्तर देगा, सही उत्तर, उनके जीतने के चांसेस ज़्यादा है। उसके भी टर्म्स एंड कंडीशंस वगैरह हैं, उस पर मैं अलग से वीडियो अगर संभव हुआ तो बनाऊंगा, अन्यथा नहीं बनाऊंगा, क्योंकि 22 तारीख से से ये कॉन्टेस्ट शुरू हुई और आज ऑलरेडी 27 तारीख आ चुकी है, मतलब 5 दिन बीत चुके हैं। मैंने स्वयं इस क्विज़ पर उतना ध्यान दिया नहीं, मुझे खुद 2-3 दिन पहले इसके बारे में पता चला। मैं वैसे भी ये केबीसी के लाइव में ही व्यस्त रहता हूँ, तो बाकी वीडियो बनाने के लिए कंटेंट तो बहुत सारा है, विषय भी बहुत सारे हैं, परंतु समय ही नहीं मिल पाता, उसके वजह से मैं वीडियो बनाता भी नहीं। ये भी वीडियो जो है ये मैं बनाने वाला नहीं था, परंतु एक ट्रिक मुझे मिल गई तो उसके वजह से ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। मुझे ऐसा लगा कि मेरे चैनल के जो दर्शक हैं उनके लिए ये ट्रिक जो है ये उपयोगी साबित हो सकती है। तो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, मैं स्वयं बता चुका हूँ कि ऑलरेडी 22 तारीख से 28 तारीख तक यानी 6-7 दिन की क्विज़ में ऑलरेडी 5-6 दिन बीत चुके हैं। आज 27 तारीख आ चुकी है और ये हर दिन का एक प्रश्न नहीं है, बल्कि हर दिन बहुत अलग-अलग शो के दौरान ये सवाल आते रहते हैं और हर जब जब QR Code फ्लैश होता है तब हर बार शायद वो नया QR Code होता है नए प्रश्न के लिए। तो ऐसे में जिसने QR Code scan कर लिया उसके लिए ठीक, जिसने QR Code scan नहीं किया उसका तो क्वेश्चन चला गया। फिर से अगर आप करते हो तो अगेन नया क्वेश्चन खुलेगा, पिछला क्वेश्चन तो चला गया, या फिर उसकी फ़ोटो या लिंक अगर किसी ने आपको भेज दिया तो आपका काम हो सकता है। परंतु यहाँ पे इस वीडियो में मैं आपके लिए एक ऐसी ट्रिक लेकर आया हूँ जिसमें 22 तारीख को यानी कि पहला सवाल जो पूछा गया था तब से लेकर अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं आप हर एक प्रश्न का उत्तर दे सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मैं सही कह रहा हूँ। आज 27 तारीख है, पर आप 22 तारीख को अगर कोई प्रश्न पूछा गया है तो उसका भी उत्तर दे सकते हैं और आपको 10 बार QR Code scan करने की आवश्यकता भी नहीं है, क्योंकि मैंने ऐसे बहुत सारे कमेंट्स पढ़े हैं कि QR Code sir scan ही नहीं होता, कभी QR Code scan होता है पर आगे बढ़ता नहीं है। तो आपके लिए ऐसी ट्रिक मैं लेकर आया हूँ जिसमें आपको बिना QR Code scan करे हर एक प्रश्न का उत्तर देते आएगा। जी हाँ दोस्तों, मैं जो बोल रहा हूँ बिल्कुल सही बोल रहा हूँ। अब जानते हैं कैसे। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको बस गूगल क्रोम वगैरह या जो भी आपका वेब ब्राउज़र है, चाहे आप कंप्यूटर से खोलिए, लैपटॉप से खोलिए या फिर आप अपने फ़ोन से खोलिए, उसको खोलना है और जो वेब एड्रेस है, वेब एड्रेस में कुछ टाइप करना है। क्या टाइप करना है मैं आपको बता रहा हूँ। आपको टाइप करना है, मैं जो एक लिंक पेस्ट कर रहा हूँ, मैंने ऑलरेडी वो लिंक को कॉपी किया हूँ तो मैं उसी को पेस्ट कर रहा हूँ। ये जो लिंक है, ये लिंक कॉपी करनी है। लिंक बहुत ही सरल है, आखिरी का जो वन है उसको थोड़े समय के लिए भूल जाइए। मैं आपको लिंक अभी दिख रही होगी, आप इसको नोट भी कर सकते हैं। अभी मत नोट कीजिए, अभी नोट कीजिए। अगर नोट करना है तो अभी नोट कर सकते हो। लिंक एक बार मैं पढ़ के भी बता रहा हूँ और यही लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी बता दूंगा। अब इस लिंक का उपयोग क्या है आपको बाद में पता चलेगा। लिंक है H T T P S colon, उसके बाद स्लैश स्लैश जो अपना secured H T T P protocol जो होता है वो, उसके बाद आपको लिखना, लिखना है बीट डॉट ली, मतलब bit dot L Y slash, और उसके बाद का इंपॉर्टेंट है sony tv दिवाली। सोनी का एस बड़ा, टीवी का टीवी बड़ा और दिवाली का डी बड़ा। तो ये जो लिंक आपको दिख रही है, बस इस लिंक को ध्यान रखिए, लिख लीजिए कहीं पे, sony tv दिवाली। और इसके बाद आपको अब क्या करना है, आपको जिस प्रश्न का उत्तर देना है उसका नंबर एंटर करना है। जी हाँ दोस्तों, जैसे अगर मान लो पहले प्रश्न का उत्तर देना है तो आपको एक नंबर एंटर करना होगा। मैं पहले प्रश्न का उत्तर ऑलरेडी दे चुका हूँ करके मैं एक नंबर सिलेक्ट नहीं करता, मैं यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ दो नंबर। दो नंबर इसको करेंगे ऑल गो, दो नंबर लिखा मैंने। ये देखिए ये पेज खुल गया, Happy Wali Diwali Contest देख सकते हैं। ये बोल रहा है keep watching Sony T entertainment television from twenty second to twenty eighth October जो भी है। उसके बाद यहाँ पे मोबाइल नंबर बोल रहा है, यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। आ, पहली बार अगर आप कर रहे हैं तो मोबाइल नंबर एंटर करते वक्त, मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद मोबाइल नंबर पर ओटीपी आता है, आपको ओटीपी भी दर्ज करने बोलता है। मैं ऑलरेडी इसके पहले एक दो प्रश्नों के उत्तर दे चुका हूँ, उसके वजह से मुझे ओटीपी नहीं मांग रहा है। तो यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर एंटर करना होगा। मैं मोबाइल नंबर एंटर करता हूँ और मोबाइल नंबर एंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करना है। अब दोस्तों मैंने मोबाइल नंबर एंटर कर दिया टेन डिजिट का, उसके बाद सबमिट बटन पे क्लिक कर दिया। सबमिट बटन पे क्लिक करने के बाद अगर आप पहली बार मान लीजिए रजिस्टर कर रहे हैं तो आपको ओटीपी आएगा उस मोबाइल नंबर में, वो ओटीपी भी एंटर करना होगा। और अगर आप बस एक ही बार ओटीपी एंटर करने की आवश्यकता है, बार बार नहीं। और पहली बार जब उत्तर देंगे तब आपको इस पेज पे अपना नाम भी लिखना होगा। क्वेश्चन के जस्ट पहले आपको आपका नाम लिखना है, फुल नेम लिखा होगा, उस फुल नेम लिखना है आपको। और उसके बाद क्वेश्चन जो है, क्वेश्चन का उत्तर देना है, टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करना है और ये I am not a robot वाले पे क्लिक करके सबमिट करना है अपना उत्तर। मैं ऑलरेडी इसके पहले एक दो प्रश्नों के उत्तर दे चुका हूँ, तो मैंने अपना नाम पहले प्रश्न में मोबाइल नंबर के साथ रजिस्टर कर दिया है, तो मोबाइल नंबर डालते बराबर मेरा नाम ऑटोमेटिकली यहाँ पे आ गया है। क्वेश्चन है, ये दूसरा प्रश्न है दोस्तों। दूसरा प्रश्न का है which is the current ongoing season of Indian Idol. अब इसके पीछे तीन ऑप्शन है, option A ten, option B twenty, option C thirteen. अर्थात अभी जो सीजन चल रहा है Indian idol का, ये दसवां सीजन है, बीसवां सीजन है या तेरहवां सीजन है। आप सब जानते होंगे ये तेरहवां सीजन अभी शुरू है, तो ये मैं तेरह ऑप्शन सी को क्लिक कर रहा हूँ, एग्री वाले पर क्लिक करूँगा, टर्म्स एंड कंडीशंस को आप पढ़ना चाहे तो पढ़ भी सकते हो। I am not a robot पे क्लिक करूँगा और सबमिट बटन पे क्लिक कर दूंगा। तो ये देखिए, ये वाला क्वेश्चन मेरे को पता भी नहीं था ना ही, अरे यार क्या हो गया इसको, सबमिट बटन पे क्लिक करना है, होता है ये सबमिट। ये देखिए हो गया, ये दूसरा प्रश्न सॉल्व हो गया। देखिए thank you for your participation लिखकर आ रहा है, इसका मतलब है कि मेरा ये प्रश्न सॉल्व हो गया। दूसरे प्रश्न का उत्तर भी देखिए हो गया। जबकि जब भी दूसरा प्रश्न आया होगा, इसका QR Code आया होगा, तो मुझे खुद को नहीं पता कि ये QR Code कब आया और कब ये क्वेश्चन पूछा गया, मेरे को मैंने देखा ही नहीं, पर मेरा उत्तर लॉक हो गया। कब का प्रश्न है मुझे ये भी नहीं मालूम, पर उत्तर लॉक हो गया। अब आप बोलेंगे सर एक प्रश्न का तो हो गया, आप बोल रहे हैं कि यह सभी प्रश्नों के उत्तर दे सकते, तो ऐसा कैसे? सिंपल सी ट्रिक है, उसके लिए कुछ नहीं करना है। मैंने आपको भी बताया था एक लिंक, बस वही लिंक क्या करना है, फिर से एक बार पेस्ट करना है। ये वन पहले क्वेश्चन की है तो मैंने वन सिलेक्ट करा हूँ, ये इसको कट करना है। अभी अपन ने लिखे थे टू, क्योंकि दूसरा प्रश्न खोलना था। अब अपन यहाँ पे टाइप करेंगे तीन, bit dot ly slash Sony T V Diwali, उसके बाद तीन, जीरो थ्री वगैरह नहीं करना है, ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिएगा। तीन, तीन सिलेक्ट किया, अगेन सबमिट पे क्लिक करूँगा, ये सबमिट पे क्लिक किया, ये अगला क्वेश्चन देखो मोबाइल नंबर फिर से मांग रहा है, मोबाइल नंबर एंटर करके सबमिट कर दिए, उसके बाद फिर से ये पेज लोड होगा, देखिए हो गया। अगेन क्वेश्चन आ रहा है, क्वेश्चन पूछ रहा है अब when does Indian Idol thirteen original episode air on Sony Entertainment Television. ये तीसरा सवाल है, कब आया पता नहीं। ये Indian idol थर्टीन का ओरिजिनल एपिसोड जो होता है वो कब टेलीकास्ट होता है करके पूछ रहा है। सोमवार से शुक्रवार आठ बजे, शनिवार रविवार आठ बजे, या सोमवार से शुक्रवार शाम के साढ़े छः बजे, यह तो नहीं होता। इसका उत्तर है ऑप्शन बी। तो इसको बी को सिलेक्ट करेंगे, एग्री पे क्लिक करेंगे, रोबोट पे क्लिक करेंगे, रोबोट नहीं है करके सबमिट करेंगे। बस इसी तरीके से आप जो चाहो उस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं दोस्तों, बस इतना ध्यान रखना है आपको। सॉरी ये हो नहीं रहा है, हाँ हो जाएगा। ये देखिए ये हो गया दूसरे प्रश्न का, ये तीसरे प्रश्न का उत्तर था, ये भी लॉक हो गया। बस इसी तरीके से यहाँ लिखा ही है keep watching Sony Entertainment Television from twenty second to twenty eighth October twelve P M to twelve A M, scan as many Q R codes you can and stand a chance to win grand jackpot of fifty gram gold coin और अदर एक्साइटिंग प्राइजेस। तो आपको क्या करना है, ये देखते रहना है, टीवी टीवी देखते रहना है बोल रहा है बाईस से अक्टूबर तक। उसके बाद बारह बजे से दोपहर से लेकर तो रात के बारह बजे तक जो भी QR Code आएंगे वो QR Code हर बार नया QR Code नए प्रश्न के साथ आएगा। अब आप टीवी के सामने हमेशा, आपको भी नहीं पता कि कब क्वेश्चन आ जाएगा, टीवी के सामने से QR Code Scan तो नहीं कर सकते हर बार।
और काफ़ी बार मिस भी हो सकता है कोई QR Code. तो ऐसे समय में आपको डरने की आवश्यकता नहीं है, ना टेंशन लेने की आवश्यकता है, कुछ नहीं करना है आपको, सिर्फ QR Code को मतलब बस यह जो मैंने लिंक बताया इस लिंक का उपयोग करके जिस प्रश्न का उत्तर देना है वो बस नंबर चेंज कर देना है और अपना उत्तर लॉक करना है जिस भी तरीके से। बस अपन एक आध बार रैंडमली देख लेते हैं, अभी मैं उत्तर नहीं दूंगा, मैं रैंडमली बस आपको क्वेश्चन खोल के दिखा देता हूँ कि सही में ये वर्क कर रही कि नहीं। आ, फिर से पेस्ट कर लेते हैं, एक की जगह पे अब ग्यारह कर लेंगे। अब मेरे को प्रश्न का उत्तर एग्जैक्टली नहीं पता तो मैं उत्तर हर बार दूंगा, ये जरूरी नहीं है। मैं आपको दिखा देता हूँ कि वर्क कर रही कि नहीं। अब ग्यारहवा एंटर किया रैंडमली बिल्कुल, ये देखिए ग्यारहवा प्रश्न खोला, ग्यारहवा प्रश्न आ गया, is the Kapil Sharma show 2022 season what is the name of the host, sorry in the Kapil Sharma show 2022 season what is the name of the host. ये ग्यारहवा सवाल है। क्या पूछ रहा है कि कपिल शर्मा शो 2022 सीजन में, 2022 के सीजन में होस्ट का नाम क्या है? अजय देवगन, आमिर खान या कपिल शर्मा। इसका उत्तर ऑब्वियसली कपिल शर्मा है, नाम में ही है। ऑप्शन सी को लॉक करेंगे, सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे और ये उत्तर सबमिट करेंगे। ये देखिए ये हो जाएगा। क्या बोल रहा है ये, हो जाएगा, हो जाएगा, होगा जरूर भैया, हो जा। Thank you का आया नहीं क्या? आएगा जरूर। फिर से एक बार करते हैं। ये फिर से किया मैंने, शायद वो क्वेश्चन लॉक नहीं हुआ था क्योंकि thank you का बैनर आया नहीं था, तो फिर से एक बार करके देख लेंगे, इस बार हो जाएगा। हाँ, इस बार thank you आ गया। एक बार ये भी चेक कर लेते कि एक ही क्वेश्चन का उत्तर फिर से अगर देना चाहे तो दे सकते क्या, ये भी चेक कर लेते अपन इसी में। ये ग्यारहवा प्रश्न था क्योंकि देख लेते एक बार, आ जा इसे सबमिट। इसका उत्तर लॉक कर चुका हूँ, thank you का भी बैनर आ चुका है। फिर से देखने के बाद आता है क्या देखते हैं। दोस्तों आप जितनी बार उस लिंक को क्लिक करोगे, जितनी बार क्वेश्चन का उत्तर देना चाहोगे उतनी बार दे सकते हो, पर आपका एक प्रश्न का एक ही उत्तर शायद यहाँ पे मतलब पहला ही उत्तर रजिस्टर होगा। एक मतलब आपने एक जैसे एक क्वेश्चन का मैंने उत्तर दे चुका हूँ, thank you का बैनर आ गया था, फिर से क्वेश्चन खोला तो फिर से एक बार वही क्वेश्चन खुल रहा है, कपिल शर्मा फिर से उत्तर देता हूँ मैं, परंतु यहाँ पे आ, मेरे ख्याल से जो अब आप एक ही प्रश्न के अगर आप एक से ज़्यादा उत्तर दे दोगे, सपोज अगर कभी ऐसा होता है, तो कोई पहला प्रश्न, पहला जो उत्तर है वही उत्तर वैलिड किया जाएगा जहाँ तक, आ, क्योंकि नहीं तो क्या होगा कि एक बार कपिल शर्मा दे रहे हैं, फिर एक बार दूसरा उत्तर दे रहे हैं, फिर दूसरी बार दूसरा, तो ऐसे समय में मेरे ख्याल से जो फर्स्ट टाइम का आंसर है उसी को कंसीडर करेंगे ये लोग। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है और इस तरीके से आप जितने प्रश्नों के चाहो उतने प्रश्नों के उत्तर दे सकते हो। आप बस नंबर चेंज करते जाइए, करते जाइए जब तक क्वेश्चंस पूरे ख़त्म नहीं होते। और जब मान लो कोई प्रश्न ऐसा है जो आप कोई ऐसा नंबर एंटर कर रहे हो जिसका क्वेश्चन है ही नहीं, तो ऐसे समय में आपको एरर खुद ही आ जाएगी। जैसे मैं एक की जगह पे अब एक सौ एक लिखता हूँ, एक सौ एक हुए तो नहीं होंगे, I hope एक सौ एक क्वेश्चन नहीं आएंगे। देखो मैंने एक सौ एक जैसे ही सिलेक्ट किया, एक सौ एक प्रश्न अब तक नहीं आए, एक सौ एक QR Code आए नहीं, तो ये बिटले की तरफ से ही एरर आ गई। पर एक सौ एक की जगह पे मैं अगर वैलिड नंबर एंटर करता हूँ, चाहे वो ट्वेंटी फाइव लिख लेते हैं मान लीजिए, तो आज सॉरी ट्वेंटी फाइव में भलता ही आए क्या, ये हो गया। और अब ये ट्वेंटी फाइव, वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है बट मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको कि मैं जो बताना चाह रहा हूँ। ये थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, ये थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन है, Ram and Priya are lead characters in which Sony entertainment television show. Ram और प्रिया sony tv के कौन से शो में लीड कैरेक्टर है? इश्क पर जोर है, इश्क पर जोर नहीं, कुछ रंग प्यार के, या बड़े अच्छे लगते हैं। इसका उत्तर बड़े अच्छे लगते हैं, तो इसको मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ, एग्री, सबमिट, ये हो गया सबमिट। तो एकदम सिंपल तरीके से आप देख सकते हैं, ये होम पेज पे जाएगा। आ, मुझे पता नहीं क्यों, हाँ ये जो आ रहा है ना, ये मुझे ऐसा लग रहा है, ये ऐसा बैनर तभी आ रहा है जब आप अगर एक प्रश्न का उत्तर दे चुके हो और फिर से अगर उत्तर देते हो तो शायद फिर ये होम स्क्रीन पे लैंड करता है। तो ये भी है, तो आपको बस ध्यान रखना है। और इस तरीके से आप बस लिंक जो है, जिस लिंक को कॉपी करना है उस लिंक को मैं वीडियो में भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रहा हूँ, उस लिंक को कॉपी कीजिएगा। उसके सामने अगर डिजिट लिंक में रहता है तो उस लिंक डिजिट को हटा के आपको जिस प्रश्न का उत्तर देना है वो वाला डिजिट आप एंटर करिएगा और उस प्रश्न का उत्तर आप आसानी से दे सकते हैं। आपको QR Code Scan करने की कोई आवश्यकता नहीं है। आ, अब इसमें एक चीज़ मैं और ऐड कर दूं, ये जो ट्रिक है ये उन्हीं प्रश्नों के लिए काम करेगी जो प्रश्न के बी के बी सी नहीं सॉरी sony tv वालों ने बीट डॉट ली वाले पोर्टल पे डाले और वो भी उस तरीके से लिंक बनाए हैं। अगर क्वेश्चन नंबर वाइज अगर लिंक नहीं होगी तो वो क्वेश्चन नहीं खुलेगा। अगर उन्होंने क्वेश्चन में ये नंबर डालना चेंज कर दिए मान लेते हैं तो फिर ये काम नहीं करेगा। पर उन्होंने इस बार क्या किया है, जहाँ तक मुझे लग रहा है जो क्वेश्चन है वो सीधे बीट डॉट ली के बाद में उस sony tv दिवाली के आगे जो क्वेश्चन रहेगा या QR Code रहेगा उस नंबर का QR Code का नंबर वहाँ पे ऐड कर दिया अपनी लिंक में, तो बहुत ही सरल हो चुका है उत्तर देना। तो आप भी उत्तर दीजिए और 50 ग्राम का सोने का सिक्का जीतने का अवसर है तो उसे प्राप्त कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। थोड़ी लंबी ज़रूर हुई है क्योंकि मैंने पूरे डेमो के साथ और हर एक मतलब रैंडमली क्वेश्चन नंबर जो है या QR Code का जो नंबर है उसको चेंज कर कर के आपको बताया ताकि ऐसा ना हो कि मैं किसी पर्टिकुलर एक दो सिलेक्टेड को ही चूज़ कर रहा हूँ। आपको यही दिखाने के लिए मैंने स्टार्टिंग में कुछ सीरियल वाइज बताया जो क्वेश्चन पहले ही हो गए होंगे, उसके बाद आज के भी कुछ क्वेश्चन दिखाए, वो आज के ही है या कब के है पता नहीं, पर आज एक पर्टिकुलर ऐसी लिंक हमको ये जो लिंक एक्चुअली जिन्होंने भेजे हैं उनको भी शायद पता है कि नहीं पता नहीं, पर वो जो लिंक भेजे हैं उनको मैं नाम भी ले लेता हूँ, बाकर बिल्ला महाराज जी करके एक जो हमारे YouTube चैनल पर लाइव में आते हैं, तो उन्होंने ये लिंक ऐसे ही सभी को उत्तर देते आना चाहिए करके लिंक शेयर कर दिए थे। वहाँ से मुझे आइडिया लगी कि ये जब इकतीस नंबर पे इकतीसवां क्वेश्चन आ रहा है तो ऑब्वियसली हो सकता है, मैंने थोड़ा दिमाग लगाया कि एक नंबर सिलेक्ट करके फिर पंद्रह नंबर सिलेक्ट करके ऐसे अलग अलग नंबर सिलेक्ट करके, और अगर वो काम नहीं करती तो जैसा अभी अपन ने एक सौ एक सिलेक्ट करते बराबर एरर आई थी तो वैसी एरर आती, तो एरर नहीं आ रही है, मैं समझ गया कि नहीं अब ये इन्होंने क्वेश्चन पैटर्न इसी तरीके से लिंक बनाए हैं QR Code की और वो काम करेगी। और फिर मुझे लगा कि नहीं अब तक तो खैर बहुत सारे दिन हो चुके हैं पर उसके भी उत्तर दिए जा सकते हैं, QR Code Scan करने की आवश्यकता नहीं होगी, और करके ही मैंने ये वीडियो बनाया, अन्यथा मैं वीडियो बनाता नहीं हूँ। तो thank you so much, मुझे उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही चैनल पर को SBSCRIBE कर दीजिएगा। और हम KBC Play along का लाइव करते ही हमारे चैनल पर, तो आप सभी प्रश्नों के सही उत्तर जानने के लिए, हर एक अपडेट पाने के लिए आप RDH Sir channel को SBSCRIBE जरूर कीजिए, bell icon को प्रेस कीजिए। धन्यवाद, thank you so much, शुभ रात्रि। अब शुभ रात्रि खैर आप जब वीडियो देख रहे होंगे तब नहीं होगी, तो आपको <laughs> बहुत बहुत धन्यवाद, thank you so much.